नमस्कार, आज हम कौटिल्य के राज्य की उत्पत्ति संबंधी विचारों पर चर्चा करेंगे। अर्थशास्त्र में उपलब्ध राज्य संबंधी समस्त विवरण का सरल अध्ययन निम्न प्रकार किया जा सकता है। राज्य की उत्पत्ति, प्रकृति तथा उद्देश्य, सप्तांग राज्य की अवधारणा, राज्य का कार्य क्षेत्र और लोकहित। सबसे पहले देखते हैं राज्य की उत्पत्ति। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में <clears throat> राज्य की उत्पत्ति के किसी विशेष सिद्धांत को स्पष्ट रूप से प्रस्तुत नहीं किया है। राज्य की उत्पत्ति की अर्थशास्त्र संबंधी अवधारणा निम्न प्रकार है। पहला, कौटिल्य ने राजा की उत्पत्ति को ही राज्य की उत्पत्ति के रूप में स्वीकारा है और दूसरा, कौटिल्य की राज्य की उत्पत्ति के दैवीय सिद्धांत अथवा शक्ति सिद्धांत में कोई आस्था नहीं है। राज्य की उत्पत्ति के संदर्भ में उनके विचारों में समझौतावादी लक्षण दिखाई पड़ते हैं। देखते हैं हम इसमें निम्नलिखित बातें। पहला है, प्राचीन काल में प्रजाजन में अराजक व्यवस्था या मत्स्य न्याय प्रचलित थी, जिससे प्रजाजन दुखी थे। इस दुखद स्थिति के अंत के लिए प्रजाजन ने मनु को अपना राजा बनाया। प्रजाजन ने इस राजा को भृति वेतन के रूप में खेती से उत्पन्न अन्न का छठवां भाग तथा व्यापार से प्राप्त लाभ व स्वर्ण का दसवां भाग देने का निश्चय किया। इस भृति के बदले में राजा ने प्रजा की रक्षा एवं कल्याण अर्थात प्रजा के योगक्षेम का दायित्व स्वीकार किया। राजा द्वारा कर की प्राप्ति तथा उसके द्वारा दंड का प्रयोग किया जाना, ये दोनों कार्य प्रजा के योगक्षेम के लिए ही है। इस रूप में ही राजा कर एवं दंड का अधिकार प्राप्त करता है और इस सत्य को समाज से दूर वन में एकांत जीवन जीने वाले ऋषि व मनु भी जानते हैं और इसलिए वे भूमि से बीने गए अनाज का छठवां भाग राजा को देते हैं। इंद्र तथा यम देवों के समान ये राजा लोग प्रजाजन पर प्रत्यक्ष अनुग्रह व निग्रह में समर्थ होते हैं। राजा का अपमान करने वाले पर दैवी आपदाएं टूटती, अतः राजा का अपमान नहीं किया जाना चाहिए। अंत में कौटिल्य ने कहते हैं कि प्रजाजन की इकट्ठी हुई भीड़ के बीच आपस में बातचीत करके गुप्तचरों को निर्देश दिया कि वे इस प्रकार के कथनों के द्वारा प्रजा में मौजूद क्षुद्र प्रकृति के लोगों को कुछ कहने से रोक दे, अर्थात उन्हें राजा या राजपद, उसकी दंड शक्ति व कर वसूलने के औचित्यपूर्ण अधिकार के बारे में कोई विवाद का मौका नहीं दे। अर्थशास्त्र के उपयोग विवरण से यह स्पष्ट होता है कि कौटिल्य ने राज्य के प्रसंग में समझौता सिद्धांत की ओर संकेत किया है। प्रजाजन ने राज्य की उत्पत्ति से पूर्व की कष्टकारी अराजक दशा से मुक्ति पाने के लिए स्वेच्छा से मनु को राजा बनाया और उसे दंड व कर संबंधी अधिकार सौंपे। राजा ने भी प्रजा के योगक्षेम का दायित्व स्वीकार किया। इस प्रकार राज्य या राजा की उत्पत्ति हुई और इसकी उत्पत्ति की संपूर्ण प्रक्रिया में प्रजाजन व राजा दोनों की भागीदारी दिखाई पड़ती है।
आइए अब हम देखते हैं कौटिल्य के राज्य की सप्तांग अवधारणा। प्राचीन भारतीय राजशास्त्र में राजा को या राज्य को उपमा के तौर पर एक ऐसा प्राणी शरीर मानने की परंपरा रही जिसके सात अंग या प्रकृतियाँ होते हैं। प्राचीन भारतीय राजशास्त्रियों ने राज्य को सप्त प्रकृति राज्य अथवा सप्तांग राज्य कहा है। कौटिल्य ने भी इस परंपरा का अनुसरण किया और उन्होंने भी अपने राज्य के सात अंग या प्रकृतियाँ स्वीकारी हैं, जिसमें सबसे पहला है स्वामी। कौटिल्य ने राजा को स्वामी कहा। राजा के सात अंगों में क्रम की दृष्टि से स्वामी का स्थान प्रथम है। वह दंडधर है और महत्व की दृष्टि से संपूर्ण राज व्यवस्था में उसका केंद्रीय स्थान। कौटिल्य कहते हैं कि राज्य की अन्य प्रकृतियाँ स्वामी के ही गुणों या अवगुणों का अनुकरण करती हैं। इस प्रकार स्वामी ही राज्य के उत्थान व पतन की दृष्टि से मुख्यतः उत्तरदायी होता है। कौटिल्य के अनुसार स्वामी को अभिगाकम, प्रज्ञा, उत्साह तथा आत्मसंपन्न नामक चार गुणों वाला होना चाहिए। दूसरा है अमात्य। राज्य का दूसरा महत्वपूर्ण अंग अमात्य है, जिसका सामान्य अर्थ मंत्री है। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में अमात्य शब्द का प्रयोग मंत्री व उच्च पदस्थ प्रशासनिक अधिकारी दोनों ही अर्थों में किया है। वस्तुतः अमात्य मूलतः उच्च पदाधिकारी है और उन्हीं में से ही पर्याप्त योग, अनुभवी व गुणी व्यक्तियों की मंत्री पद पर नियुक्ति की जाती है। कौटिल्य ने अमात्य के महत्व को बताते हुए उसे राज्य रूपी गाड़ी का दूसरा पहिया कहा है और बताया कि जैसे कोई गाड़ी दोनों पहियों के आपसी सहयोग के बिना नहीं चल सकती, वैसे ही राज्य के संचालन में राजा एवं अमात्यों के बीच सहयोग बहुत जरूरी होता है। अतः राजा को अत्यंत योग्य अमात्यों की ही नियुक्ति करनी चाहिए और उसके परामर्श से ही शासन कार्य करना चाहिए। कौटिल्य ने अमात्यों मंत्रियों की कोई निश्चित संख्या नहीं बताई है, अपितु राजा को परामर्श दिया है कि वह राज्य के कार्यों की मात्रा व गुरुता को ध्यान में रखते हुए अमात्यों की पर्याप्त संख्या में नियुक्ति करें। तीसरा है जनपद। कौटिल्य ने राष्ट्र के लिए जनपद शब्द का प्रयोग किया है। वह सप्तांक राज्य का तीसरा अनिवार्य अंग या प्रकृति है। जनपद में उन्होंने भूप्रदेश और जनसंख्या दोनों ही तत्व एक साथ सम्मिलित किए हैं। इस प्रकार जनपद का सरल अर्थ है जनयुक्त भूमि। कौटिल्य कहते हैं कि मनुष्यों से रहित भूप्रदेश जनपद नहीं होता है और जनपद से रहित राज्य नहीं हो सकता है। राज्य के लिए कृषक, व्यापारी, श्रमिक, सैनिक एवं राजस्व की प्राप्ति जनपद से ही होती है। अतः राज्य के निर्माण एवं संचालन में जनपद का विशेष महत्व होता है।
कौटिल्य ने नए जनपद की स्थापना के बारे में अपने विचार व्यक्त किए हैं। उनका मत है कि अन्य राज्यों की जनसंख्या प्रजाजन को बुलाकर अथवा अपने राज्य की जनसंख्या की वृद्धि करके नए जनपद बसाने चाहिए। उन्होंने जनपद के निर्माण में रक्षा, कृषि, खान, पशुधन, ईंधन, निवासियों की राजनिष्ठा, जलवायु आदि विभिन्न तत्वों की दृष्टि से विचार किया। कौटिल्य ने राज्य की एक प्रादेशिक या भौगोलिक इकाई के रूप में भी जनपद का उल्लेख किया है। जनपद को आधुनिक जिला जैसी प्रशासनिक इकाई भी माना जा सकता है। चौथा इसमें दुर्ग या पुर। राज्य का चौथा प्रमुख अंग या प्रकृति दुर्ग है। कौटिल्य ने दुर्गों के निर्माण तथा दुर्गों की सीमा के अंदर बनाए जाने वाले योग्य राजभवनों तथा नगरों के प्रमुख स्थानों के निर्माण दुर्ग निवेश पर विस्तार से विचार किया। शत्रु आक्रमणकारियों से राज्य की रक्षा में दुर्ग का विशेष महत्व होता है, किंतु वास्तव में दुर्ग ऐसा भी स्थान है जहां विजिगीषु राजा शत्रुओं पर आक्रमण करने से पहले अपनी आक्रमणकारी सैन्य शक्ति का भली भांति संचय करने में समर्थ होता है। इस प्रकार दुर्ग का प्रत्यक्ष रूप से सुरक्षात्मक और अप्रत्यक्ष रूप से आक्रमणात्मक दोनों ही महत्व होते हैं। कौटिल्य के अनुसार राजा को अपने राजधानी नगर के साथ ही जनपद की विभिन्न दिशाओं तथा जनपद के मध्य के प्रमुख स्थानों पर दुर्गों का निर्माण करना चाहिए। इन दुर्गों को सेना, अन्न, ईंधन, नमक, पानी, शास्त्रार्थ, बारूद आदि की दृष्टि से आत्मनिर्भर होना चाहिए। अर्थशास्त्र में उन्होंने निम्न प्रकार के दुर्गों का उल्लेख किया। पहला है औदक दुर्ग, दूसरा है पार्वत्य दुर्ग, तीसरा है धानवन दुर्ग और चौथा है वन दुर्ग। औदक एवं पार्वत्य दुर्ग शत्रु के प्रत्यक्ष आक्रमण से रक्षा एवं प्रजाजन दोनों की रक्षा में सहायक होते हैं, जबकि धानवन दुर्ग व वर्ग दुर्ग शत्रु से पीड़ित राजा के लिए छुपने के उपयुक्त स्थान होते हैं और उसकी रक्षा में मददगार होते हैं। तो कौटिल्य कहते हैं कि इस प्रकार राजा को राज्य की सीमाओं पर और अंदर सशक्त दुर्गों का निर्माण करना चाहिए और उन्हें सभी प्रकार की सुख सुविधाओं से सुसज्जित करना चाहिए, ताकि संकटकालीन स्थिति में वे राजा की रक्षा करने और आक्रमणकारी राजा पर प्रबल आक्रमण करने में सक्षम और समर्थ हो सके। पांचवा इसके अंतर्गत कोष या कोष। कौटिल्य प्राचीन भारतीय राजनीति के अर्थशास्त्रीय संप्रदाय के प्रमुख आचार्य हैं। उन्होंने राज्य संचालन में कोष की विशिष्ट भूमिका को स्वीकारा है। कौटिल्य के अनुसार राज्य के संपूर्ण कार्यों का आधार कोष होता है। अतः राजा को चाहिए कि वह सर्वप्रथम कोष के विषय में विचार करें। उन्होंने कोष के गुण, मात्रा, विस्तार, सामर्थ्य आदि को प्रकट करते हुए कहा है कि राजकोष ऐसा होना चाहिए जिसमें पूर्व राजाओं तथा स्वयं धर्मपूर्वक की गई आय संचित हो। उन्होंने धान्य, स्वर्ण, चांदी, विभिन्न प्रकार के बहुमूल्य रत्नों से इतना संपन्न होना चाहिए कि लंबे समय तक चलने वाले दुर्भिक्ष एवं आपत्ति से प्रजाजन की रक्षा में समर्थ हो। कौटिल्य का मत है कि कोष का संचय भी धर्मपूर्वक किया जाना चाहिए, अर्थात इस संबंध में प्रजा को पीड़ित नहीं किया जाना चाहिए। कोष संग्रह के कार्य पर योग्य व विश्वासपात्र राज्य भृत्यों को ही नियुक्त किया जाना चाहिए। कोषाध्यक्ष के पद पर ऐसे योग्य व्यक्ति को नियुक्त किया जाना चाहिए जो राजा द्वारा कोष संबंधी जानकारी मांगे जाने पर तुरंत ही राजा को कोष की वास्तविक स्थिति बताने में समर्थ हो। छठा है दंड। सप्तांग राज्य का छठा अनिवार्य अंग है दंड, जिसका सामान्य अर्थ सैन्य बल है। सेना राज्य की रक्षा तथा विस्तार की दृष्टि से राज्य का एक अति महत्वपूर्ण अंग है। कौटिल्य ने सेना का महत्व बताते हुए कहा है कि जिस राजा के पास शक्तिशाली सेना नहीं होती, उस राजा के मित्र तो मित्र ही बने रहते हैं, शत्रु भी मित्र बन जाते हैं। कौटिल्य ने श्रेष्ठ राज्य के सैन्य बल के निर्माण पर जोर दिया। उनके अनुसार सेना में वंशानुगत, स्थायी व अनुशासित सैनिक भर्ती किए जाने चाहिए और उन्हें भली भांति प्रशिक्षित किया जाना चाहिए और वे कष्ट सहन कर भी, करके भी राजा के अनुकूल आचरण करने में अभ्यस्त होने चाहिए। सेना में सभी वर्णों के योग्य व साहसी पुरुषों को भर्ती किया जाना चाहिए, किंतु कुल मिलाकर सेना में क्षत्रिय वर्ण की अधिकता रहनी चाहिए। कौटिल्य ब्राह्मण वर्ण के पुरुषों को सेना में भर्ती करने के बारे में संकुचित है, क्योंकि शत्रु द्वारा अधिक आदर सत्कार किए जाने पर वे शत्रु को क्षमा भी कर सकते हैं। अंतिम है इसमें मित्र। कौटिल्य ने राज्य के सातवें अनिवार्य अंग के रूप में मित्र या मित्र राजा को मान्यता दी है। वस्तुतः मित्र ऐसे राज्य का राजा होता है जिसके साथ अपने राज्य से मित्रतापूर्ण संबंध होते हैं। शांति काल में अपने राज्य की प्रगति के लिए तथा आपत्ति काल में राज्य की रक्षा के लिए मित्र बल का विशेष महत्व होता है। मित्र बल की मदद से विजिगीषु राजा अपने राज्य का विस्तार करने में भी सफलता प्राप्त करता है। अतः कौटिल्य ने राजा को सदैव मित्र संग्रह के लिए प्रयत्नशील रहने का परामर्श दिया। उन्होंने मित्र के गुण को प्रकट करते हुए कहा कि मित्र ऐसे होने चाहिए जो वंश परंपरा पितृ पितामह के समय से मित्र हो, स्थायी हो, अपने वश में रहने वाले हो, जिनसे विरोध की संभावना नहीं हो और आपत्ति आने पर तत्काल मदद के लिए तैयार हो। मित्रों में उक्त गुणों का होना मित्र संपन्न कहा जाता है।
कौटिल्य ने सात अंगों की प्रकृतियों के तुलनात्मक महत्व तथा वरीयता को निम्नलिखित रूप में प्रकट किया है। स्वामी, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड एवं मित्र, इन पर विपत्ति आने पर पीछे वाले की तुलना में पहले पर विपत्ति आना अधिक कष्टकारी होता है। उदाहरण के लिए स्वामी एवं अमात्य इन दोनों पर विपत्ति आने पर स्वामी की विपत्ति अधिक भयकारी होती है। इसी प्रकार अन्य अंगों के बारे में भी समझ लेना चाहिए। कौटिल्य ने संपूर्ण राज्य प्रकृतियों में राज्य की केंद्रीय या राजा की केंद्रीय भूमिका स्वीकारी है, उसे राज्य का सर्वश्रेष्ठ व सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंग माना है। अर्थशास्त्र के एक स्थान पर कौटिल्य ने कहा है कि राजा राज्यमिति प्रकृति संक्षेप है, अर्थात सार रूप में राजा को दो ही मूल प्रवृत्तियाँ अंग होती हैं, राजा और राज्य। राज्य की सातों प्रवृत्तियों में राज्य की प्रधानता को स्पष्ट करते हुए कौटिल्य कहते हैं कि स्वामी ही अन्य प्रकृतियों अंगों के अभ्युदय व पतन का कारण होता है, क्योंकि सातों प्रकृतियों में स्वामी ही प्रधान होता है। अतः मूल प्रकृति स्वामी का जैसा स्वभाव होता है उसकी प्रकृतियों का भी वैसा ही स्वभाव होता है। सप्तांग सिद्धांत की आलोचना। सावयव सिद्धांत संबंधी आलोचना। राज्य की सप्तांग धारणा के अंतर्गत कौटिल्य ने राज्य को एक प्राणी शरीर माना है, किंतु उन्होंने राज्य के किसी वास्तविक सावयव सिद्धांत को प्रस्तुत नहीं किया। राज्य के निर्माण तत्व संबंधी आलोचना। कौटिल्य का सप्तांग राज्य सिद्धांत राज्य के सात निर्माणक तत्व बताता है, जबकि आधुनिक मत के अनुसार राज्य के कुल चार आवश्यक निर्माण तत्व होते हैं, जैसे भूमि, जनसंख्या, सरकार तथा संप्रभुता। अंगों की आपसी वरीयता का आधार नकारात्मक है। कौटिल्य ने राज्य के सातों अंगों की पारस्परिक वरीयता को सकारात्मक आधार पर नहीं अपितु नकारात्मक आधार पर प्रकट किया है। उन्होंने बताया कि जब एक साथ अनेक अंगों पर विपत्ति आए तो किस अंग की विपत्ति को अधिक भयकारी मानकर उसके निवारण का उपाय किया जाना चाहिए। राज्य की या राजा की अन्य अंगों पर प्रधानता। सप्तांग राज्य सिद्धांत के अंतर्गत कौटिल्य ने सभी अंगों पर राजा की प्रधानता व श्रेष्ठता की स्थापना की है। इससे प्रतीत होता है कि कौटिल्य राजा को अन्य अंगों पर असीमित व अनियंत्रित शक्ति देने के पक्षधर हैं। यह स्थिति निरंकुश राजतंत्र की स्थापना करने वाली होती है। आलोचना का प्रत्युत्तर। राज्य की प्रकृति का सावयव सिद्धांत आधुनिक पाश्चात्य सिद्धांत की देन है और इस आधार पर कौटिल्य के सप्तांग राज्य सिद्धांत की आलोचना उचित नहीं है। उसके समस्त विवरण में संप्रभुता का तत्व अप्रत्यक्ष रूप से मौजूद है। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि सप्तांग राज्य की धारणा अति प्राचीन है और कौटिल्य कौटिल्य से पहले के आचार्यों ने भी इसका उल्लेख किया है। किंतु कौटिल्य की विशेषता यह है कि उन्होंने अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र में विभिन्न स्थानों पर प्रसंगानुसार राज्य की इन सात प्रकृतियों के गुण दोषों पर विस्तृत प्रकाश डाला है।
कौटिल्य प्राचीन सप्तांग राज्य सिद्धांत के मात्र अनुकरणकर्ता नहीं है, अपितु वे इसके सर्वश्रेष्ठ व्याख्याकार भी हैं। इस दृष्टि से अर्थशास्त्र का संपूर्ण विवरण इतना उच्च कोटि का है कि उसके बाद के अनेक राजशास्त्रियों पर उसके प्रत्यक्ष प्रभाव को देखा जा सकता है। Thank you.